Hello everyone, welcome back. आज हम लोग the necklace का स्टडी करेंगे, जिसे गाय डे मोपासेंट ने लिखा है। सर्वप्रथम मैं इसके लेखक गाय डे मोपासेंट के बारे में बताता हूँ। गाय डे मोपासेंट का जन्म 5 अगस्त 1850 में हुआ था। वे 19वीं सदी के फ्रांसीसी लेखक थे, जिन्हें लघु कहानी के एक मास्टर के रूप में याद किया जाता है। उन्होंने 300 लघु कथाएँ, 6 उपन्यास, 3 यात्रा पुस्तकें और एक पद्य की रचना की। बॉले डी सूप को अक्सर उनका सबसे प्रसिद्ध काम माना जाता है। इस तरह साहित्य के क्षेत्र में इनका विशेष योगदान रहा। 6 जुलाई अठारह सौ तिरानवे में 42 वर्ष की आयु में इनका देहांत हो गया। अब मैं स्टोरी the necklace की समरी बताता हूँ। यह मटिल्डा नाम की एक महिला के बारे में कहानी है, जिसने अपने लालच के कारण और खुद को एक अमीर महिला के रूप में दिखाने की इच्छा के कारण अपने पूरे जीवन के साथ-साथ अपने स्वास्थ्य को भी नष्ट कर दिया। मटिल्डा का जन्म क्लर्कों के परिवार में हुआ था। वह सुंदर और आकर्षक थी, लेकिन उसके पास अमीरों वाला जीवन नहीं था। गरीबी ने उसे हर पल प्रताड़ित और नाराज किया। बाद में उसने एक क्लर्क से शादी की और गरीबी में अपना जीवन जारी रखा। वह हमेशा एक अमीर महिला बनना चाहती थी। वह स्वादिष्ट भोजन करना और एक शानदार जीवन जीना चाहती थी और इस वजह से वह हमेशा तनाव में रहती थी। एक दिन उनके पति एक बड़ा लिफाफा लेकर आए, जिसमें मंत्री के घर में एक पार्टी में शामिल होने के लिए निमंत्रण कार्ड था। उत्तेजित, उत्तेजित होने के स्थान पर उसने उस लिफाफे को फेंक दिया और रोने लगी। पति कुछ समझ नहीं पाया और हकलाने लगा कि क्या बात है। मटिल्डा ने जवाब दिया कि पार्टी में पहनने के लिए उसके पास कोई ड्रेस नहीं है। उनके पति ने उससे पूछा कि एक पोशाक खरीदने के लिए किस राशि की, किस राशि का खर्च आएगा, और उसने 400 फ्रैंक्स का जवाब दिया। कुछ शिकार दलों में शामिल होने के लिए बंदूक खरीदने की इच्छा को अनदेखा करते हुए पति ने अपनी पत्नी के लिए एक पोशाक खरीद ली, लेकिन मटिल्डा अभी भी दुखी थी और जब उससे पूछा गया तो उसने जवाब दिया कि उसके पास पार्टी के लिए कोई हार नहीं है। आगे अपने पति के झुकाव के अनुसार कहा जा रहा है कि आगे अपने पति के सुझाव के अनुसार वह अपने दोस्त मैडम फॉरेस्टियर के पास गई और हीरे का हार उधार ले ली। वह नई ड्रेस के साथ हार पहनी और पार्टी में वास्तव में आकर्षक का केंद्र बन गई। मटिल्डा बहुत खुश थी क्योंकि वह पूरी पार्टी में सबसे आकर्षक महिला लग रही थी। पार्टी खत्म होने के बाद जब वह अपने पति के साथ किसी तरह घर लौटी तो उसने देखा कि उसके पास हीरे का हार नहीं था। हार को लेकर पति पत्नी दोनों चिंतित थे। हार ढूँढने के लिए पति पूरे रास्ते से वापस चला गया, लेकिन वह नहीं मिला। उन्होंने नेकलेस के बारे में विज्ञापन दिया और पुरस्कार की घोषणा की, अगर कोई भी उन्हें लाए, लेकिन कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली। हार लौटाने के लिए कुछ और समय पाने के लिए मटिल्डा ने अपने सहेली के सामने नाटक किया कि हार का सिलसिला टूट गया है। अंत में उन दोनों ने एक नया हार खरीदने का फैसला किया, जिसकी कीमत छूट के बाद छत्तीस हजार फ्रैंक थी। उनके पति ने विभिन्न स्थानों में और विभिन्न स्रोतों में ऋण लिया। उनके पास पहले से ही अट्ठारह सौ फ्रैंक थे और उन्होंने बाकी की रकम लोन से ले ली। उन्होंने एक नया हार खरीदा और उसे अपने दोस्त को लौटा दिया। उस दिन के बाद उनकी जीवन बहुत ही दयनीय स्थिति में परिवर्तित हो गई। उन्हें एक छोटे से घर में शिफ्ट होना पड़ा, अपने नौकरानी को जवाब देना पड़ा, अतिरिक्त काम करने पड़े और मटिल्डा ने घर के सारे काम करने शुरू कर दिए। पूरा कर्ज चुकाने में लगभग दस साल लग गए। मटिल्डा एक बूढ़ी महिला में परिवर्तित हो गई। दस साल बाद एक दिन मटिल्डा ने रास्ते में अपनी दोस्त मैडम फॉरेस्टियर से मुलाकात की और बताया कि जो हार उसने उधार ली थी वह दस साल पहले खो गई थी, लेकिन उन्होंने छत्तीस हज़ार फ्रैंक में एक नया खरीदा और उसे वापस कर दिया था। इसके कारण उन्हें एक बड़ी राशि उधार देनी पड़ी और उन राशियों के पुनर्भुगतान के दौरान उनकी स्थिति इतनी दयनीय हो गई। यह सुनकर मैडम फॉरेस्टर चौंक गईं और बताया कि उन्होंने जो हार मटिल्डा को दिया था वह असली हीरे की नहीं थी और उसकी कीमत सिर्फ पाँच सौ फ्रैंक थी। इस तरह से आपको the necklace की स्टोरी समझ में आ गई। अब मैं इसे लाइन बाय लाइन बताता हूँ। She was one of those pretty young ladies born as if through an error of destiny into a family of clerks. देखिए, प्रिटी मीन्स सुंदर, डेस्टिनी, डेस्टिनी मीन्स होता है भाग्य या नसीब। She was one of those pretty young ladies, मतलब कहा जा रहा है कि वह उन सुंदर युवा महिलाओं में से एक थी। देखिए, she was one of those pretty young ladies, मतलब वह उन सुंदर युवा महिलाओं में से एक थी। Born as if through an error of destiny into a family of clerk, जो नसीब से, डेस्टिनी नसीब, जो नसीब से या जो नसीब की भूल से लिपिकों के एक परिवार में पैदा हुई। इनटू फैमिली ऑफ क्लर्क्स, मतलब कहा जा रहा है कि जो नसीब की भूल से लिपिकों के क्लर्कों के एक परिवार में पैदा हुई। She had no dowry, dowry means दहेज, उसके पास दहेज के रूप में no hopes, no means of becoming known, loved and married by a man either rich or distinguished, and she allowed herself to marry a Petty clerk in the office of the board of education. देखिए, she had no dowry no hopes. Dowry means होता है दहेज, मतलब उसके पास दहेज के रूप में ले जाने के लिए कुछ धन। क्लियर, मतलब उसके पास दहेज के रूप में ले जाने के लिए कुछ धन, नो होप, कोई आशाएं नहीं थी, no means of becoming known, उसके पास ऐसा कोई मीन्स नहीं था, कोई साधन नहीं था जिससे वह प्रसिद्ध, नोन प्रसिद्ध बनती। लव्ड एंड मैरिड, और married by man either rich और डिस्टिंग्विश्ड, मतलब या जिससे वह प्रसिद्ध प्रिय बनती और किसी धनी सुविख्यात आदमी से शादी करती है। क्लियर, मतलब यहाँ पर यह बताया गया है कि उसके पास दहेज के रूप में ले जाने के लिए कुछ धन संपत्ति नहीं थी, कोई आशाएं नहीं थी, उसके पास कोई ऐसा साधन नहीं था जिससे वह प्रसिद्ध प्रिय बनती और किसी धनी या सुविख्यात आदमी से वह विवाह करती। Clear? And she allowed herself to marry a petty clerk in the office of board of education. अतः उसने शिक्षा परिषद के कार्यालय में एक मामूली लिपिक से शादी की, या उसको शिक्षा परिषद के कार्यालय में एक मामूली लिपिक से शादी करना पड़ा। Clear? Married to a petty, petty means मामूली, बहुत छोटा सा। शी वॉज सिंपल, वह साधारण थी, बट she was unhappy, पर वह अनहैप्पी, प्रसन्न नहीं थी, खुश नहीं थी। She suffered, she suffered incessantly, feeling herself born for all delicacies and luxuries. वह निरंतर रूप से पीड़ित रहती थी। कहा जा रहा है she suffered incessantly, वह निरंतर रूप से पीड़ित रहती थी। Feeling herself born for all delicacies and luxuries, वह यह महसूस करती थी कि उसका जन्म सभी नाजुक चीज़ों और विलासिता की चीज़ों को पाने के लिए हुआ है। क्लियर? कहा जा रहा है कि वह महसूस करती थी कि उसका जीवन, उसका जन्म सभी नाजुक चीज़ों और विलासिता की वस्तुओं को पाने के लिए हुआ है। लग्जरीज विलासिता की चीज़ें, डेलिकेसिस नाजुक। She suffered from the poverty of her apartment, the shabby walls and the worn chairs. She suffered from poverty of her apartment. Apartment का सेंस है घर। वह अपने घर की गरीब हालत, पॉवर्टी में होता है गरीबी, मतलब वह अपने घर के गरीब हालत, सैबी वॉल्स जीर्ण शीर्ण दीवारों, एंड वोर्न चेयर्स और पुरानी कुर्सियों से दुखी रहती थी। All these things tortured and angered her, ये सब चीज़ें उसको वेदना पहुंचाती थी, टॉर्चर्ड वेदना पहुंचाती थी, एंड एंगर्ड हर और वह और क्रुद्ध करती थी, मतलब ये सारी चीज़ें उसको परेशान करती थी, वेदना पहुंचाती थी, एंड एंगर्ड और क्रुद्ध करती थी। When she seated herself for dinner opposite her husband, who uncovered the tureen with delighted air, saying, सुनिए क्या जा रहा है, When she seated herself for dinner opposite her husband, जब वह अपने पति के सामने भोजन के लिए बैठती थी, clear, When she seated herself for dinner opposite सामने, हर हस्बैंड मतलब जब वह अपने पति के सामने भोजन के लिए बैठती थी, who uncovered the tureen with a delight, और उसका पति प्रसन्नतापूर्वक डोंगे का ढक्कन हटाता। ट्यूरिन, ट्यूरिन का सेंस है डोंगा या कटोरा, हटाता, सेइंग और कहता, ओ the good pot P, कहता ओ the good pot P मतलब ओ बहुत ही अच्छा शोरबा है, पॉट पी मीन्स शोरबा। I know nothing better than that, मैंने इतना अच्छा और कोई नहीं देखा, मतलब कहता कि मैंने इतना अच्छा और कोई नहीं देखा। She would think of elegant dinner, मतलब कहा जा रहा है कि वह एलिगेंट डिनर, वह शानदार रात्रि भो-, भोजन के बारे में सोचती थी।
ऑफ शाइनिंग सिल्वर, चांदी के चमकते हुए बर्तन के बारे में सोचती थी। She thought of exotic food served in marvellous dish, वह उत्कृष्ट भोजन जो अनोखी प्लेटों में परोसा हुआ हो। ठीक है, मतलब वह, वह जो है उस उत्कृष्ट भोजन के बारे में सोचती थी जो अनोखे प्लेटों में परोसा गया हो। She had neither frocks nor jewels, उसके पास न तो फ्रॉक, मतलब यहाँ गाउन से सेंस है, उसके पास न तो गाउन थे नॉर ज्वेल्स, न ही आभूषण थे। नथिंग, कुछ नहीं था। And she loved only those things, और उसे केवल वे ही चीज प्रिय थे। She had a rich friend, a schoolmate at the convent, who she did not like to visit. She suffered so much when she returned. देखिए, she had a rich friend, उसकी एक मित्र थी, a schoolmate at the convent, जो उसके साथ कॉन्वेंट में पढ़ती थी। Who she did not like to visit. She suffered so much when she returned. अब वह उसके पास जाना पसंद नहीं करती थी क्योंकि जब उसके घर से वापस आती थी तो वह बहुत दुखी होती थी। देखिए, who did not like to visit मतलब अब वह उससे मिलना नहीं चाहती थी क्योंकि she suffered so much when she returned, क्योंकि जब वह उसके घर से वापस आती थी तो बहुत दुखी होती थी। She wept for whole day from despair and disappointment, मतलब वह निराश होकर पूरे दिन रोया करती थी। वह डिस्पेयर, डिस्पेयर एंड डिसअपॉइंटमेंट मतलब निराश होकर के पूरे दिन होल डे वह रोया करती थी। One evening her husband returned elated bearing in his hand a large envelope. देखिए, वन इवनिंग एक दिन शाम को उसका पति इलेटेड बियरिंग मतलब प्रसन्नचित्त होकर के वह घर लौटा। कहा जा रहा है कि एक दिन शाम को उसका पति प्रसन्नचित्त होकर के, इलेटेड, इलेटेड प्रसन्नचित्त होकर के वह घर लौटा। In his hand a large envelope, उसके हाथ में एक बड़ा लिफाफा था। Here he said, here is something for you. Here उसने कहा, हियर यहाँ आओ, उसने कहा यहाँ आओ। Here is something for you, यहाँ तुम्हारे लिए कोई चीज़ है। क्लियर? उसने कहा कि यहाँ तुम्हारे लिए कोई चीज़ है। She quickly drew out a printed card on which were inscribed these words. देखिए, she quickly drew out a printed card मतलब मटिल्डा फुर्ती से एक छपा हुआ कार्ड बाहर निकाला। She quickly drew out a printed card मतलब बड़ी फुर्ती से, क्विकली फुर्ती से एक छपा हुआ कार्ड बाहर निकाला। On which were inscribed these words, जिस पर ये शब्द अंकित थे। क्या अंकित थे? The minister of public instruction and madam George, कहा जा रहा है and madam George, the minister of public instruction मतलब शिक्षा मंत्री और श्रीमती जॉर्ज। कहा जा रहा है कि शिक्षा मंत्री और श्रीमती जॉर्ज रैम्पोनी, शिक्षा मंत्री और Shrimati George Ramponi ask the honour for mister and Mrs, mister and Mrs Loisel company, company Monday evening January 18 at the minister's residence. मतलब इस पूरे का मतलब हुआ कि शिक्षा मंत्री श्रीमती जॉर्ज रैम्पोनी और निवास पर 18 जनवरी सोमवार की संध्या को श्री और श्रीमती लॉसेल की उपस्थिति का सम्मान प्राप्त करने की प्रार्थना करते हैं। क्लियर?
इंस्टीड ऑफ बीइंग डिलाइटेड, प्रसन्न होने के बजाय, इंस्टीड ऑफ इस बजाय, प्रसन्न होने के बजाय, as her husband had hoped, जैसा कि उसका पति आशा किया था, she threw the invitation spitefully upon the table murmuring, उसने दुर्भावना से निमंत्रण पत्र मेज पर फेंका। स्पिटफुल्ली, स्पिटफुल्ली दुर्भावना से, अपान द टेबल मर्मरिंग, कहा जा रहा है कि उसने दुर्भावना से निमंत्रण पत्र मेज पर फेंका और मर्मरिंग बड़बड़ाई। What do you suppose I want with that, आप क्या सोचते हैं? What do you suppose, what do you suppose, आप क्या सोचते हैं? आई वांट विद दैट, इसका मैं क्या करूं? आप क्या सोचते हैं? आई वांट विद दैट, आप क्या सोचते हैं मैं इसका क्या करूं?